हेलो दोस्तों, विल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल तो आज हम सीखेंगे जिस भी सूट के गली पे यहाँ पर इस तरीके से डिजाइन बना हुआ होता है चाहे वो प्रिंटेड डिजाइन बना हुआ हो या कडाई वाला गला बना हुआ हो उसकी हम सिलाई कैसे करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए इस तरीके से इसमें प्रिंटेड गला बना हुआ है इसका गला हम कैसे बनाएंगे वो सीखेंगे तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं तो यहाँ पर यह देखिए इस तरीके से मैंने चौक से पहले गला बना लिया है इस तरीके से देखिए इस तरीके से हमने चौक से गला बना लिया जितना हमने गला चाहिए तो उसके बाद हमने एक कपड़ा लेना है यह देखे कपड़े का पीस लेना है और इस पर इस तरीके से अच्छे से मिलाकर रख लेना है यह कपड़े का जो पीस हमने लिया जितना हमारा सोल्डर होता है उसके अकॉर्डिंग उतना ही बरावर लेते हैं उसके बाद इस तरीक इसे यहाँ पर soldier से शिलाई लगा देंगे ताकि यह गला fix हो जाए और इधर उधर भागे नए तो हम पर इस तरीके से सिलाई लगा लेना है सिलाई लगाने के बाद हम क्या कराएंगे हम यहाँ पर इसे 20 यह एक बराबर करके यहां पर एक कट लगा देंगे ताकि हमें अंदाजा रहे कि यहां से हमारा यह गला बीच में है यह मारा गला यहां से एकदम बीच ओ बीच में है अब जो यहां से हमने कट लगा है वही से हमने एक सिलाई लगा लेना है यह सिलाई हम कच्ची सिलाई लगाएंगे गला बनने के बाद हम इसे खोल देंगे तो यहां पर हमने कच्ची सिलाई भी लगा लिया यह देखिए आप हम क्या करेंगे यह जो हमने निशान लगाया था गले वाला यह वाला यहां से हम सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से हमने रखना है और यह हमारा हमने एकदम सफाई से यहां पर सिलाई लगा लेना है यह मारा गला हमने बनाना है तो इसे हमने एकदम सफाई से सिलाई लगाना है इस तरीके से यहां पर हमने सिलाई लगा लिया है यह देखे इस तरीके से अपने गले की हमारी सिला यह finishing के साथ लगा लेना है आप इसे हम पलट लेंगे यह के बाद आप हमने कहाँ इसे पलट के इस तरीक से रख लेना है और आप देख सकते हैं जो निशान लगाया था ना उसी पर हमने सिलाई लगाया है और इसे हम थोड़ा आधा इंच कपड़ा छोड़ कर इसकी हम cutting कर ल इस तरीके से हमने अंकल का cut लगा लेना है यह cut हम इसलिए अगाते हैं जब अपना गले को fold करेंगे तो वह अच्छे से फ्रीसिंग के साथ fold होगा और यहां पर हम जो मारा एक्ष्टा कपड़ा इसे हम इस तरीके से cut करके गले की shape में निकाल देंगे यहां पर आप देख स पर एकदम सिलाई लगा लेना है जहां पर आपने इस तरीके से fold कर लेना है और side में इकदम corner पर हमें finishing के साथ सिलाई लगा लेना है यह सिलाई लगाने के पर हमारा जो गला है वो बनकर तयार हो गया है इस तरीके से आपने कोई भी गला हो चाहे वो कड़ाई वाला गला हो या प्रिंटेट सूट का गला हो आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं जब हम इसमें तुर्पाई कर लेंगे यहां पर पीछे बैक साइड में इस तरीके से कपड़े को फोल कर फोल करके चाहे आप शिलाई लगा लें तो यहां पर आप देख सकते हैं हमारा गलक दम फिनीशिंग के साथ बनकर रेडी हो चुका है और बहुत ही आसान तरीके से आप किसी भी गले को बना सकते हैं आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आई हो और हेल्थ फुल लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए आप अपना ख्यार रखें बाई